अज़िए आज हमारा टोपिक है डिवेंचर्स ठीक है डिवेंचर्स की अगर मैं बात कुरूं इसका सब हैड और मेंड वह आपको पता होना चाहिए कि जो डिवेंचर्स हैं वह हमारे किस की की तरह यागा मैं हल्सका लोग्टेंट की इसके बाथ करेंगो इसके कुछ टॉपिक है डिपैंचर्स डिवेंचर तॉक्ष इसकाि एक च्योंक्राइड घोकित डिवेंचर्स की सब्सक्राइए फीज़ championships पर अगर मालो कुछ इवेंचर की एक होती है फेसे लिए तो ऐसी डिवेंचर की फेसे लिए अगर कुछ नहीं मेंशन तो हमेशा कितनी एजिन करते हैं और जो शेयर कोते हैं तो अग्यामपल के थूँ अगर हम समझें मालो मेरी कोई चीज है तो मेरे पास तीन ओशिन से ठीक है माल लोगा चीज है तो मैं उसको शोड़े में भी किसी को प्रोवाइड कर आसकता हूं ठेक है उससे कम हुआ ज्यादा बश्याद तो वही तीन केस्ट यहांपे हमने नम दिये एट पार का मतलब एस्वेल्यू पे इस्यू करना ठी तो चितनी फेसर अगर हम उतने में ही इसी करते हैं अब आता है आप प्रीमियम का मतलब किया है यह निशेयु अभी बेरी अभी वेलिया सो मगर मैंने इस दो इस प्राइज रखा वह से क्या रखा इसजी प्राइज ग्रेटर देन फेस्वेल्यू ठीक है अब वह कितना भी ग यानि 100 से ऊपर जितना भी मैं इश्यू कर रहा हूँ वो मेरा क्या बन जाता है अब आते हैं唇 डिस्काउंट ठीक है डिस्काउंट का मतलब यहां पर क्या होगा इश्यू प्राइज जो मेरा है वो फेस सवर्णियों से कंम यह यांग तो उसको में इसव कर रहा हूं याम्ट कर में दूह सब्सक्राइब कि जो फेसे वैलिया सब जितने भी मैंने डिपेंचर से युकिए उन से सारा पैसा एक बार में लगवा लेन उसको बने लंब सम नहीं और दोसरा होता है इंस्टॉल्मेंट इंस्टॉल्मेंट का मतलब तुकोडों में मंगाना तो अगर मैं लंब सम्म घ्या ओंता हूं तो मे अगर मैं जर्नल एंट्री के बात करों अगर एड़ पार पर है तो पहली एंट्री किसकी है रिसीव की की ट्री होगे हमेशा बेंक अकॉट क्योंकि जब में मुझे से कर्वान तो चाहिए बैंक में पैसा आएगा ठीक है तो बैट टू क्या इस्यू कर रहा हूं डिवैंचर एप्लिकेशन एंड अलोट्मेंट यानि जब भी एक साथ पैसा मंगवा होगे लंचम में तो किस नाम से दोनों एक साथ मैंशन करेंगे अब इसमें एक्जाम्पल इसी का मालो ले लेते हैं कि मैंने सोर पे का डिवैंचर कित में एक बैदे रूपी तो यह हुआ पी अमाउंट हो गया अभी इसको मैं रिवी बोसात हुँ या रांसर अंट्री बोसातों तो यह कि बनेंगी जिसको मैं यहां नियुकर अप्लिकेशन अलावाट्में अगवे घ्र 2 परसेंटेज घ्र अबिकित रहें थे पहले यहां प इस परसेंटेज का मतलब क्या है इसको बोलते हैं इसके आगे जितना भी रेट ऑफ अमाउंट होगा 10% 9% ठीक है उसको बोलते हैं रेट ऑफ इंट्रेस्ट यानि जितने मैंने डिवेंचर कंपनी ने इशु किये उसके बतले वह फेस्ट पर जितना डिवेंचर होड़र को इ अगर आता है तो हमेश्यां उसमें क्या रहेगी से से लिवेंचर में कभी भी नाहीं प्रीमियम का एफेक्ट आएगा नाहीं कभी डिसकाउंट आएगा ठीक है तो यह थी मेरी एट पार पे जन्नल एंट्री किसकी लंसम जब मैंने पैसा मंगवाया ठीक है जब लंसम मंग पैसा किस पर प्रीमियम फे तो जनल एंट्री अभी भी दो होंगी क्योंकि लंसम है तो एक डिसीव की और एक डियो की तो बात करना है डिसीव की एंट्री हमेशा सेम रहेगी बैंक अकाउंट एबिट टू डिवेंटर एप्लिकेशन एंड अलोट्मेंट मगर अब खुद सोचो अगर मैं 100 पर की चीज किसी को 105 रुप में इस्यू कर रहा हूं यह नहीं दे रहा हूं तो पैसा मेरे पास कितने आने माल है 105 तो इसलिए यहां पर बैंक में जो आता है वो क्या लिखते है अगर प्रीमियम प्लस प्लस प्रीमियम यह इसमें कितना है का 105 और 105 फिर है सिक्योर्टी प्रीमियम रिजर किस नाम से सिक्योर्टी प्रीमियम तो यहां पर ओपन फांच 105 और यह वह हैं वहीं रिखेंट अब बात करते हैं में क्राइट कि ब्रत को सकता था इसको तो बोला मैंने कि 100 पी 2.05 यानि कमपनी कोई चीज 100 पी 1.05 में इस्यू कर रहे है तो इसको क्या होगा ठीक है तो फायदा होगा तो हमने अभी कुछ वीडियो पहले पढ़ा कि या तुमने और इलामत में भी पढ़ा हुआ कि जो प्रॉफेट या इंकम जितनी होती हो किसमें आती है क्रेट में तो इसलिए सिक्योर्टी प्रीमियम हमेशा यहां पर क्या होग अब बात करते हैं लाश्ट केस लंग समें कि मैं डिवैंचर किस पर इसकांट पर इसकांट करता हूँ तो तब धी दो एंट्री लंग सम में नंबर बन बैंक अकाउंट एबिट के टूट डिवैंचर एपलिगेशन एंड अलोट्मेंटawan तो इस बार जो हमारा जो अमांट बैंक में सोहर पर की चीज़ अगर मैं किसी को नबर पर में इसु करूँ हूं तो पैसा कितना देगा हो 90 रुपिज तो इसले यहां पर 90-90 आएगा यह अगर मैं ब्रैकेट में लिखना चाहूं तो क्या लग सकता हम फेस वैलियो माइनस डिसकाउंट हमेशन क्या होगा माइन बढ़ते हैं तो तो तुम बस इस पर फोकस रखना कि हमारी परसेंटे डिवेंशन में हमेशन क्या रहेगी ठीक है तो यहां पर मैं बिना सोचे समझें बहुत सकता हूं कि यहां पर कितना है का हंड़ क्योंकि मेरी फेसेलों कितने हैं डिसकाउंट मैंने दिया उसको दसर पर बेगा और यह जो नबबे आया वह यहां से भी ट्रांसर का सकते हैं यह फिर सो में से दस गया तब ही कितना है ने ठीक है तो यह हमारा का केस था कि जिसमें मैं डिवेंचर इशू कर रहा हूं पार पे प्रीमियम पे और डिसकाउंट दूसरा मैं थड़ा है हमारा कि हम जो डिवेंचर इशू किये हो किसमें इस्ट्रॉल्मेंट यानि एक साथ पैसा ना मंगवा के कुछ इंस्ट्रॉल्मेंट में लिए जैसे मानलों 50 30 20 अगर पा रहा है ठीक है प्रीमियम होगा तो इसके एक्जामपल इसी में समझा देता हूं कि अगर इंस्ट्रॉल्मेंट में मंगवाते हैं तो पहले इंस्ट्रॉल्मेंट को बोलते խूते हैं एप्लिकेशन द्रूसरी को बोलते हैं और थरड को वोते हैं फर्स्ट को esos इंड को आ सब नीच έχει कि कृता स्वाश्वाइन फाइनल को ठीक है एक साथ 3 इंस्ट्रॉल्मेंट में पशा मंगवा या Empress पर है तो यहां पर माल एजिम करते हैं 50 मंगवाया 30 मंगवाया और 20 तो पूरा हमने कितना मंगवा लिया सब्सक्राइब तो जितनी इंस्ट्रोलमेंट होगी उसकी डबल एंट्री तो इसको क्या करेंगे द्यू मगर जितनी भी उसके बार एंट्री होंगी पहले क्या होंगी सारे द्यू तिर होंगी इसको पूरा नहीं समझाओ ठीक है आपका इंन लोजिक यानी एक Maan एंट्री बता रहे हो इंगी आप उसके सब्सक्राइं इसको करके दिखा यह मैं वह रहाँ है कि जितनी भी एंट्री होगा दैंक क्या पैसा आएगा और जिसको कर जिससे पैसा प्रेश्पन अलोट्मेंड और निए क्या वैंट यहां पर क्या लिए सकती है की टृट्मेश्पन के टिम पर एप्लिकेशन तो और सब्सक्राइब तो क्या लिखुआँ डिवेंचर अलॉट्मेंट और जब मैं लास्ट एंट्री करवा तब क्या करवा डिवेंचर फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के नाम से ठीक है यह जितनी भी इंट्री होंगी उसमें बैंक रैबिट होगा और टू जिसका पैसा रिसीव कर रहा हूं फिर आ क्या विओंड है क्या हुआ है तो में यहां लूण है तो फिफ्टीन जोबी नमबर ओफ एंट्र सोंगी तो यहां पर जाया ज्याम पर हमेंशा क्या रहेगी अब आते हैं इन कस में क्या होगा मनों प्रीविमियूं है या फेंशा बिस्काउंट है तो तो यह रखना अगर premium इसम में किसी के साथ mention है तो अच्छी बात है question में गिएवन ओगा अगर mention नहीं है तो by default हम किसके साथ लेंगे allotment ठीक है तो allotment यारी premium same concept ही ये कि premium हमेशा क्या रहेगा credit में रहेगा और discount हमेशा debit में तो वह भी किस entry के साथ dook entry के साथ तो यानी यह जिसके सब्सक्राइब होगा तो वह चला जाएगा तो यह हमारा डिवेंचर का फर्स्ट टॉपिक है जिसमें यह तीन के साते हैं लंसम में या फिर इंस्टॉल्मेंट में ठीक है उसके बाद सेकिंड टाइप आएगे हमारे पास जो हमने डिवेंचर इशु किये तो किसमें इशु क ले लिया एक जांपल कोई बीडिंग पर्चेश करी उसके बदले में कुछ दे लिया वह भी कर सकते हैं तो सेम यहां पर इसक्ट रहेगा कि जो में इशु किये अभी तक किसमें इशु किये कैश यानि बैंक के तुरो तो अब जो मारा जो अगला टॉपिक है वह क्या है ड इतना है नेक्ट वीडियो में हम उस टॉपिक को पढ़ेंगे ठीक है इस टॉपिक में अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि नेक्ट वीडियो में पहले आपके डौट्स बताके फिर हम आगे कंटीनियो कर सकें